हेलो दोस्तों, भारतवर्ष समाज सुधारकों की, महापुरुषों की धरती रही है। एक ऐसे ही महात्मा, एक ऐसे ही महापुरुष जिन्होंने समाज सुधार के लिए अनेक कार्य किए, महात्मा ज्योतिबा फूले, उनकी जयंती पर आपने भाषण देना है। शुरुआत कीजिए। चेहरे पर हो सच की रौनक, ऐसे लोग कहाँ मिलते हैं जो जंगल को महका देते, अब वो फूल कहाँ खिलते हैं। सबसे पहले आप सभी को महान प्रेरणा स्रोत महात्मा ज्योतिबा फूले जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं। कार्यक्रम में शामिल माननीय मुख्य अतिथि एवं सभी युवाओं, माताओं, बहनों और बुजुर्गों का स्वागत करता हूं। भारत भूमि पर जहां परोपकार, दया, करुणा, मानवता, जन कल्याण की बात होती हो तो अनेक महापुरुषों का नाम आता है। 1827 ईस्वी में पुणे में ऐसे ही एक उदार हृदयी महापुरुष का जन्म हुआ, जिनका नाम कुरीतियों को मिटाने और महिलाओं की शिक्षा में सर्वोपरि आता है। वो थे महात्मा ज्योतिबा फूले, जिनकी हमेशा एक ही मनोवृत्ति थी, हमारा धर्म प्रेम होना चाहिए और जाति केवल मानवता होनी चाहिए। जिसकी निर्झर धारा अनवरत बहती हो, इस धरती पर ऐसा दिव्य चश्मा है, अपनी आदमियत से परिचित हो जाए तो आदमी कुदरत का सबसे बड़ा करिश्मा है। महात्मा ज्योतिबा फूले 19वीं सदी के लिए करिश्मा थे। जीवन में विपरीत परिस्थितियों की वजह से 21 वर्ष की आयु में कक्षा 7 तक की पढ़ाई पूरी हो पाई। जैसी उनकी मनोवृत्ति थी, 1840 में वैसी ही जीवन संगिनी मिली सावित्रीबाई फूले, जिन्हें भारत की पहली महिला शिक्षिका का श्रेय जाता है। महात्मा ज्योतिबा फूले और सावित्रीबाई फूले का दाम्पत्य जीवन समाज की दशा सुधारने में बीता। ज्योतिबा फूले कबीरदास, रविदास जी जैसे परम संतों की जीवनियां पढ़ते थे। उनकी वाणी से प्रेरित होकर उन्होंने समाज की कुरीतियों पर जोरदार प्रहार किया। ईश्वर के बनाए कंकाल का नाम न धरो, ऊंच नीच के भेद से किसी को बदनाम न करो। जात पात अराजकतावादी लोगों की वृत्ति है, मात्र जाति से आदमी की पहचान न करो। उन्होंने जात पात ऊंच नीच का घोर विरोध किया। स्त्री शिक्षा, विधवा विवाह के लिए किए गए उनके प्रयास सफल रहे। स्त्री शिक्षा के लिए उन्होंने 1848 में एक विद्यालय खोला, जिसमें पढ़ाने के लिए अध्यापिका नहीं मिली, इसलिए सावित्रीबाई फुले ने बालिकाओं को पढ़ाने का काम शुरू किया। उस समय बालिका शिक्षा को पाप समझा जाता था। इस कारण उन्हें समाज से अनेक विकट परिस्थितियों का सामना करना पड़ा, पर वो अपने लक्ष्य से कभी पीछे नहीं हटे। रास्ते जिंदगी के आसान नहीं होते, किसकी जिंदगी में तूफान नहीं होते। ऊंचे ऊंचे मुकाम हासिल करने वाले छोटी छोटी बातों से परेशान नहीं होते। उनके लक्ष्य बहुत महान थे।
उनके लक्ष्य बहुत महान थे और महान लक्ष्यवान कभी छोटी छोटी समस्याओं से नहीं घबराते। आज का यह दिन प्रेरणा का दिन है। मैं सर्व समाज से एक बात कहूँगा कि हम महात्मा ज्योतिबा फुले जयंती पर ऐसे संकल्प लें जिससे हमारे समाज का उद्धार हो। शादी, मृत्यु भोज, शराब में फिजूल खर्ची करने के बजाय अपने समाज, परिवार कल्याण के लिए सहायक बने। महात्मा ज्योतिबा फुले ने स्त्री सुधार के लिए स्त्री शिक्षा को सबसे बेहतर विकल्प बनाया। यह बात सत्य भी है कि अगर एक बेटी शिक्षित होती है तो वह अत्याचार से बचती है और समाज को रोशन करती है। आज भी हम लोग इस बात को अनदेखा करते हैं, जिसके परिणाम में न जाने कितनी बेटियां दहेज और समाज के अत्याचार की बलि चढ़ जाती है। इसलिए हम बेटियों को ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षित करें। युवा शक्ति से कहना चाहूँगा कि हमारी यह आयु कुछ नया करने की है। आज का युग नएपन का युग है। वर्तमान में अपने आप को सफल बनाने के लिए बहुत अवसर हैं, इसलिए अपनी शक्ति को केंद्रित करके स्वावलंबी, सफल और अच्छे इंसान बने। महात्मा ज्योतिबा फुले की जयंती पर पुष्प अर्पण के साथ ऐसे शुभ संकल्प अर्पित करें जिससे उनकी वाणी और उनके कर्म की गूंज हमेशा अमर रहे, सफल रहे। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी का धन्यवाद करता हूं। तो दोस्तों, इस तरह से भाषण दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। अगर आपको किसी भी संचालन की, भाषण की स्क्रिप्ट चाहिए या मंच पर बोलना सीखना हो तो दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद।